हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आई हूँ। ये है मैं petunia लेके आई थी मार्केट से दोस्तों। आप देख सकते हैं इसको नीचे से कितनी ज़्यादा इसमें रूट्स है। मुझे लगता है उन्होंने इसकी कटिंग से इसको ग्रो किया होगा, शायद इसमें सीड्स से तो नहीं किया है, क्योंकि इसकी जड़ें हैं और यहाँ से जिस हिसाब से लग रहा है प्लांट की वो करके रखा है उन्होंने, कटिंग से इसको लगाया। काफ़ी हेल्दी प्लांट है ये। मुझे लग रहा है कि मुझे इसकी कटिंग करनी पड़नी, तभी इसमें अच्छे फ्लावरिंग होगी, अदरवाइज़ इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। ये मैं प्लांट्स लेके आई तो मैंने इसको क्या कर दिया, मिट्टी से निकाल दिया है। इसमें इस तरह से मिट्टी थी, आप देख सकते हैं, तो मैंने इसको नहीं डाला है ये वाला। तो ये वाइट कलर का petunia है दोस्तों, इसमें वाइट कलर का आता है। जब इसमें खिलेगा तो मैं आपको दिखाऊंगी। मेरे पास और भी है तीन कलर के petunia, लेकिन ये वाला क्या है, वाइट कलर का है। मेरे पास वाइट नहीं था, मुझे काफ़ी टाइम से था कि मुझे वाइट कलर का petunia लेना है, तो उसके लिए मैंने छोटा सा पॉट है मेरा, इसमें और प्लांट लगा हुआ था तो मैंने उसको निकाल के बड़े से उसमें रिपोर्ट करके तो मैंने इसको, इसके होल्स बंद कर दिए मैंने। और जैसे मैं डालती हूँ हर बार की तरह वैसे ही मैंने इसमें भी किया हुआ है। और ये मेरी सॉइल है, मिक्सचर बना के रखा मैंने इसमें, वही फिफ्टी परसेंट मिट्टी है, ट्वेंटी परसेंट इसमें गोबर की खाद है और फिफ्टीन परसेंट इसमें रिवर सैंड इसमें मिलाई मैंने, देख सकते हो आप। काफ़ी अच्छी है ये। भुरभुरी सी मिट्टी ले आप, ताकि आपकी प्लांट्स की जो रूट्स होती हैं वो अच्छे से आगे आगे फैल सके और जो प्लांट है आपका वो अच्छे से सर्वाइव हो सके। ये मैंने इसके अंदर इसको डाल रही हूँ, इसके होल तो मैंने बंद कर दिया, आप देख सकते हो। इस तरह से मैंने ये, इस तरह से मैं इसको लगा रही हूँ दोस्तों, ये देख सकते हो आप। ये मैंने इसके अंदर इसको डाल दिया है। मैं इसका होल सा करती हूँ थोड़ा सा, ताकि मैं इसको लगा सकूँ। ये आप देख सकते हैं, इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ लगा के, ऐसे एक हाथ से नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों देखो, मैंने इसको इसके अंदर लगा दिया है। छोटा सा पॉट है, इतना बड़ा भी नहीं है ये। अगर आपको इसकी ज़्यादा फ्लावरिंग रहे तो आप इसको क्या करें, इसकी ऊपर ऊपर की जो ये स्टेम्स है रिमूव कर लें, जिससे क्या होगा, जितना आप इसको रिमूव करेंगे उतनी ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग होगी, बहुत अच्छे से होगी। मैं आपको इसके साथ के और दिखाती हूँ मैं, एक मिनट इसमें वाटरिंग कर लेती हूँ मैं दोस्तों। ये जैसे मैंने अभी लगाया तो मैंने अभी इसको क्या कर दी, वाटरिंग कर दी है। अभी इसमें इतना ज़्यादा नहीं, लेकिन इतना सा मैंने इसमें क्या कर दिया, वाटरिंग कर दी। मैं आपको दिखाती हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये मेरा वाइट कलर का petunia जो मैंने जस्ट अभी लगाया है, इसमें भी पानी डाला है। ये देख सकते हो आप, ये मेरे petunia की फ्लावरिंग हो रखी है। मैंने इसको रिमूव, इसकी ऊपर की जो ब्रांचेज है रिमूव करके रख दी, तो इसमें मेरी कली बहुत सारी बनी है, लेकिन इतने फ्लावर नहीं आए। ये देख सकते हो आप, इसमें देखो कितनी ज़्यादा कली बनी हुई है। ये देख सकते हो कितना बुशी सा बन गया है मेरा ये। आपको भी अगर इस तरह से फ्लावर लेने हैं तो आप अपने petunia को क्या करें, इसकी जो ब्रांचेस को रिमूव करके आप और अच्छी अच्छी सी फ्लावरिंग ले सकते हो। इसमें बहुत सी कली बनी हुई है और देखने में देख सकते हो आप कितने ज़्यादा सुंदर लग रही है। देखो कितना बड़ा होता है, बहुत बड़ा होता है ये फ्लावर, बहुत ज़्यादा बड़ा देख सकते हो इसकी कली ऊपर से पहले आप। और ये वाला देखो तो आप पर्पल कलर का कितना मीन्स कि इसमें तो इतने फ्लावरिंग आई है कि मैं इसकी जैसे जैसे ख़राब हो रही, जो थोड़ी सी मुरझा रही है तो मैं उसको क्या कर रही हूँ, रिमूव कर रही हूँ। जितने हम रिमूव, अभी हमारे को इसके सीड नहीं चाहिए तो हम इसको क्या कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं। आप देख सकते हैं इसमें बहुत सी कलियाँ बनी हुई, देखो इधर इधर, ये देखो तो यहाँ यहाँ बहुत सारी कली बनी, जो जैसे मैंने यहाँ से इसको रिमूव करके इसमें नेक्स्ट और ब्रांचेज आ गई है। देखो तो आप देखो नीचे से बहुत सारी आ रखी है। तो आपको क्या करना है, जितने भी आपको अगर पिटूनिया से फ्लावर चाहिए तो आपको क्या करना है, इसको बहुत अच्छे से रिमूव कर देना है ऊपर से जो फ्लावर है आपके जो ख़राब हो गए। ऐसे तो जब तक ये खिले हुए अच्छे लगते हैं, जैसे ये खिल के ख़त्म हो जाए, मुरझा जाए, तो आपको इसको इमीडिएटली रिमूव कर देना है, ताकि आपके जो जो एनर्जी इसमें लगेगी तो ऐसा होगा कि जो फ्लावर आपके और खिलेंगे तो उसमें लगेगी, तो अच्छे से और फ्लावर आपके खिलेंगे फ्रेश वाले, और जो बेकार से हो गए देखने में आप देख सकते हो कितने अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हो। ये पिटूनिया के मेरे पास चार कलर हो गए, ये वाइट वाला है, जब खिलेगा तो मैं आपको पक्का दिखाऊंगी। ऐसा मैंने हमेशा किया है, जैसे मैं फ्लावर लेके आती तो ये अच्छे से आप देख सकते हो इसमें डेंथस में भी कितनी अच्छी फ्लावरिंग आ रखी है, देख सकते हो इसमें दो कलर लगा रखे, कितनी कलियां बनी हुई की आप देख सकते हो इसमें कितनी ज़्यादा कलियां आ रखी है। मेरे पास ये चाइनीज़ डेंथस है, कुछ सिंपल वेराइटी है, आप देख सकते हो। ये मेरा देखो तो पिटूनिया, ओ सॉरी क्या बोलते हैं इसको, हबिस्कस का प्लांट है। इसमें इतनी फ्लावरिंग हो रखी है तो आप देख सकते हैं इतने ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग हो रखी थी दोस्तों इसमें। लेकिन आजकल तो जैसे सर्दी का मौसम में कम फ्लावर खिलते हैं, लेकिन मेरे इसमें हर टाइम बहुत ज़्यादा फ्लावर खिले हुए आप देख सकते हैं। अब मैं आपको फ्लावर दिखा रही हूँ, मैंने वो तो रिपोर्ट तो कर दिया है। आप देख सकते हो कितने अच्छे से मेरे ये फ्लावर खिले हुए हैं। आप मेरे गेंदा के देख सकते हो, ये इतना बड़ा हो गया है, मतलब पूरी तरह से खिल गया है ये। जिस जैसे इसमें रह गए ना थोड़े थोड़े से खिलने को, ये पूरी तरह से खिल गया। देखो पूरा कितना अच्छा सा हो रखा है, बहुत सुंदर सा ये। तो इसमें इतनी खुशबू आती है दोस्तों, आप सोच नहीं सकते कितनी अच्छी खुशबू आती है इसमें। मीन्स कि बहुत ज़्यादा, अगर हम बाहर बैठे चेयर पे बैठे तो हमारे को बहुत ज़्यादा इसकी खुशबू आती है। अभी भी जैसे मैं बैठी हूँ तो मेरे को इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, ये आप देख सकते हैं। तो मैं इनकी वीडियो फिर आपको बाद में बताऊँगी। मैंने बहुत से फ्लावर लगाए हैं इसमें खिलने वाले, वो मैं आपको बाद में दिखाऊँगी। देख सकते हो आप इतने अच्छे से विनका है, कोई क्या है, बहुत ज़्यादा है। सबसे पहले तो मेरे को पिटूनिया इतना अच्छा लगा है दोस्तों। ये सर्दियों का प्लांट है, आप इसको हाँ ज़रूर लगाएं, आपके घर आंगन में बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा ये। आप इसको धूप में लगाएं, धूप वाले इसको थोड़ी सी धूप बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, जितनी धूप लगेगी उतना अच्छा ये खिलेगा दोस्तों। आप इसको ज़रूर लगाएं। ये हमारा सर्दियों का एक तरह का राजा मान के चलो आप कि सर्दियों में बहुत अच्छी तरह से खिलता है। आप इसको रिमूव करते जाओ, कटिंग करते जाओ छोटी छोटी सी, और ये बहुत अच्छे से आपका खिलेगा ये प्लांट। और इसको आपको फ्लावरिंग भी इतने अच्छे से देगा है, आप देख सकते हैं बहुत अच्छी फ्लावरिंग मिलेगी आपको। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को शेयर एंड लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, बाय बाय।